सिल्वर की चाल देख लेते हैं आज रिकावरी दिख रही है पांच महीने के निचले अस्तरों से अगर आप देखे तो सोने में भी खईदारी आ रही है चांदी भी मजबूती आज दिखा रही है बिरेंजी क्या करना चाहिए गोल्ड सिल्वर में आज गोल्ड और सिल्वर में क्या करना चाहिए इन लेवल्स पर देखें मुझे भी लगता है कि शॉट टर्म बेसे से एक पुलबैक की पॉसिबिटी है स्वाट गोल्ड में अठारा सो पिचासी डॉलर जो के लोग उस्ते वहाँ पर एक शॉट टर्म अच्छा सपोर्ट है एक से दो दिन के लिहाज से पुलबैक के लिए खेलना चाहिए 58,200 से 250 की जोन में बाइंग की जा सकती है 58, 550 से 600 का शॉट टर्म टागेट होगा और इस टेट के लिए 58,020 के आसपास का में स्टॉप रेकमेंट करूँगा सिमिरली चांदी के अगर बात करें तो 70,000 से 69,900 के आसपास डिप पे बाइंग की जाए तो एक बैतर सौधा हो सकता है अपस्टाइड में 70,800 से लगबक 71,000 तक जो हमने कल हाइस देखे थे नॉन फार्म पे जाबलेस क्लेम जेटा के बाद वो दुबारा देखने मिल सकते हैं 70,800 के टार्गर के लिए चांदी खरीदे 58,550 रुपए के टार्गर के लिए गोल्ड खरीदे और बिरेंजी को भी लगता है कि गोल्ड यहाँ पर खरीदना चाहिए बुपेश जी चांदी में आप बताईए चांदी में क्या करना चाहिए 70,000 के ऊपर जी नमश्कार साथ चांदी की बात करें तो चांदी का बज़ार मुझे गोल्ड की तुलना में ज्यादा अच्छा लगता है चांदी 70,450 के ऊपर खरीदनी चाहिए जिसका स्टॉप लॉस 70,000 के नीचे कर रहेगा अब साइड में 70,900 और 71,300 के लग से समावित रहेंगी यानि 70,000 तक चांदी जा सकती है भुपेश जी को लगता है गोल्ड सिल्वर पर आपकी कॉल क्या है सचिन जी नमश्का विश्मान जी बिलकुल गोल्ड और सिल्वर में अगर हम आज शूज करते हैं वो 69,900 का रखना रहेगा और आज इंट्राडे में हमें लगता है एक बर 71,200, 71,500 तक के लेवल जो है वो सिल्वर में देखने को मिल सकता है चलिए अब